जैस्री कृष्णा राधे राधे सिवालयों में भक्तों का ताता लगा रहता है स्रावन के महने में और स्रावन मां में पारत सिवलिंग की पूजा करने की महिमा बहुत है अगर आपके घर में सिवलिंग नहीं है आप अस्थाफित करना चाहते हैं तो स्रावन माह में आप पारत सिवलिंग अस्थाफित कर सकते हैं वैसे सिव पुरान और लिंग पुरान में पारत सिवलिंग का जिकर मिलता है क्योंकि सिव पुरान के अनुसार स्रावन माह में पारत के सिवलिंग की पूजा करने से सहस्त्र सिवलिंग की पूजा का फल प्र लेकिन अगर हम जोतिस की माने तो इस बार स्रावन माह में तीन बार रभी योग बनेगा और चार योग अलग-अलग दिन पढ़ रहे हैं क्योंकि देखिए सुमबार साथ बिसिस्ट योग भी बन रहे हर सुमबार के दिन तो चले जानते हैं सुभ योग कब है और पूरे स्र स्रावन माह में तीन रभी योग है और चार योग अलग-अलग दिन है पहला सोमबार इस बार 18 जुलाई को है इस दिन सोभन नामक योग और रभी योग बनेगा स्रावन माह का दूसरा सोमबार 25 जुलाई को है इस दिन प्रदोस ब्रत के साथ सरवार सिद्धी योग भी ब होने का चौथा और अन्तिम सोंबार आठ अगस्त सोंबार को पुत्रदा एकादसी होगी और श्रावन माह में ये सभी सुम्हुर्थ भगवान सिवी की पुजा के लिए बिसेश सुभ होते हैं तो श्रावन माह की सुरवाद 14 जुलाई यानि कि सुक्रवार गुरुवार से हो इसकारण स्रावन माह का महत तो और बढ़ गया है क्योंकि इन दोनों ही औबूज मुहुर्थों में भगवान सिवी की पुजा का फल कई गुना बढ़ जाता है तो इस सुम्हुर्थ में पुजा के दौरान सिवजी पर आप गंगा जलसे अभी से जरूर करें और बिलपत् सुकामना है सास्त्र कहता है कि स्रावन के महने में सात्विक आहार गरहन करना चाहिए इस महने में प्याज लहसन भूल कर भी नहीं खाना है और स्रावन के माह में मांस मदीरा का सेवन तो आप भूल जाए क्योंकि इस महने में भगवान सिव पृत्वी पर बिराजते हैं सि पूरे परिवार के साथ इसलिए भगवान सिविकी विधी विधान से पूजा करें और ब्रह्मचरे का पालन तो जरूर करें क्योंकि स्रावन के मेने में सोमबार के ब्रत कम हत हुजाता है संभब हो तो कम से कम दो सोंबार का ब्रत जरूग रहे एक उजाले पक्ष की एक अंधेरे पक्ष की यानि एक सुकल पक्ष की एक कृष्ण पक्ष की तो भगवान सिवी की पूजा में कुछ बिसेश वस्तु है जिसका परियोग जरूर करना चाहिए जैसे पुस्प पंच फल या पंच मेवा रत्न दक्षिना जरूर दे बिना दक्षिना का सिप पूजा संपूर नहीं होता कुस दही घी सहद गंगाजल पांच रस जिसमें इक करस भी आता है गन्नी करस आप बेदाना करस ले सकते हैं नार करस इत्र गंध मोली जनव पंच मिष्ठान बिलुपत्र धतूरा भांग बेड आम की मंजरी जो की बाले तुलसी दल नहीं तुलसी का पत्ता नहीं बलकि तुलसी की मंजरी सिबड़ मंंदार पूस्प गाय का कच्चा दूद कपूर धूप और सिमा पारवती की पुझा जब आप करेंगे पारवती की तो सृगार की वस्थू अहाद तो इसलिह भी ज्यादा है कि स्रावन का महीना हिंदी कलेंडर की 5 पांच महीना है और सिब जी की सबसे पुसंद दिया मेना है तो इस महने में कुछ मंत्र है जिसका आप जब जरूर करें सिब जी को पुसंद न करने के लिए डिस्किप्सिन में देखिए का हमने विस्तार से दिया है मंत्र के बारे में तो भगवान सिब की पूजा उनको प्रसंद न करने के लिए स्रावन का महना सर्वस्रिष्ट है तो भगवान की सिब की पूजा आप तो करेंगे पर नियम है कुछ नियम ये है कि इस महने में आपको सिब जी के लिए महा मिर्दुन जा मंत्र का जब जरू करें कम से कम हर सोंबार के दे नौर्वेज अलकोहल का सेवल तो बिल्कुल भी ना करें नहीं तो सिब हो जाएंगे कुड़ीत अगर आप सोंबार का ब्रत करना चाहते हैं तो बीच में उसको मत तोड़िए एक ही बार आप खल खाकर उपवास करने पर करें अब यह नहीं कि मैं नहीं करेंगे अपने सोच लिया हमने करना है हमें दो पर तक आप भूके हैं आप खाना का लिए ऐसा मत कीजिए अगर आप सोचा है तो फलका के ब्रत को पूरा करें और भूल कर भी स्राबन के महिने में यद रखिए लसन प्याज बेगर यह नहीं ही खाना है मांस मंदिरया नहीं खाना साग नहीं खाये जाते हैं इन चीजों का धियान रखे लेकिन आप ब्रत रखते है तो ब्रत यह कहता है कि आप आटा बेशन मैदा सब्डू अनाज बिल्कुल भी ना करें और मांस मंदीरा लहसन प्यास तो घर में बढ़ने ही ना दें वैसे तो धनिया पॉडर और सफेद नमक का भी सेवन नहीं किया जाता बहुत साही लोग सिंधा नमक से ब्रत रखतें कोई बात नहीं आपके हैं जो चलता है वहीं कीजिए लेकिन ब्रत क कर भी बहुत पसंद है नास पाती का सेवन ना करें इस बात का ध्यान रखिएगा क्योंकि ब्रत करके नास पाती का सेवन नहीं किया जाता आप सेव केला अनार खा सकते हैं लेकिन जब आप सोमर का फास्ट रखिएगा तो इस दिन गन्ने का रस और दूद का सेवन बिलकु से योग बना हुआ है तो खटी चीजों का भी कहा जाता है कि नहीं करना चाहिए सबन करने की मनाई है तो आप इस बात का ध्यान रखेंगा खास कर अगर आप ब्रत रखते हैं तो पर संपूर्ण फल नहीं मिलेगा तो इस महिने में जैसे की होता है ना अचार इमली यह सभी पूजा में कुछ ऐसी बस तुझे उनको और पित नहीं करना चाहिए जैसे पुस पसिंदूर हल्री कुमकुम और पीतल का लोटे का आप इस्तेमाल कीजिए सिभी बहुत प्रसंद्व होते हैं वैसे तो जल हमेसा तामबे के बरतन में डाल कर ही अर्पित करें पूजा में स तो सिभी में रम जाएं और तूलसी का पत्ता भूल कर भी अर्पित ना करें वैसे तो स्रावन का महिना का महत तो बहुत जादा है और सिभी के मंत्र का जब तो आपको करना ही है लेकिन आप देखिए साबूदाना आप खा सकते हैं आप दही पनीर छाच ये सभी चीज़े खा सकते हैं और साथ ही साबूदाना के साथ आप सेंधा नमक खा सकते हैं फल में आप सब कुछ खा सकते सिभाए नास पाती के तो स्रावन का महिना चंद्रमा के स्रावन नच्छत्र पुर्णिमा जो है वो यहां से नच्छत्र में होता है स्रावन महिना का और 27 में से 22 नच है श्रावन नच्शलर इसका स्वामि ब्रस्पती है तो िसरावन का अर्थ है सुनना यानि इस महने में भगवान के शुरूप का सुनन किस ना विकर दूर हो सकते हैं और श्रावन दार्मी कथा Bonus बिसेहरोब से किया जाता है तो स्रावन का महिना पूजा पाठ के लिए बिसेस होता है सावन के महिने के आरंभ में सुर्य सिंग रासी में प्रवेश करते हैं तो हम फिलार आप अगर जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से सेयर करें और कमेंट में हर हर महादेब जरूर लिखिएगा धन्यवाद